सब्सक्राइब कीज़े डिफेंस स्क्वेड चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट डिफेंस वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए रास्टरपती द्वारा लिया जाता है और उन न्यूकलर वैपन्स को लांच करने के लिए अमेरिका के रास्टरपती के पास एक खास तरका ब्रीफ केस होता है जिसे न्यूकलर फुटबॉल कहते हैं और उस न्यूकलर फुटबॉल नाम के ब्रीफ केस के अंदर अमेरिका के वेपन्स के launch codes होते हैं और उन launch codes को technical term में gold codes कहा जाता है और इसी तरह का एक brief case अमेरिका के उप रास्टरपती को भी दिया जाता है यानि कि अगर ऐसी को इस्तिती बनती है जिसमें अमेरिका के रास्टरपती nuclear weapon को launch नहीं कर पा रहे हैं तो फिर ऐसी इस्तिती में weapons को launch करने की जिम्मेदारी उप रास्टरपती लेते हैं और एक खास brief case अमेरिका के रास्टरपती के साथ हमेशा रहता है फिर चाहें वो दुनिया के किसी भी कौने पर विजिट कर रहे हूं और इसी brief case के चलते ही वे दुनिया के किसी भी कौने से अपने nuclear weapons को launch कर सकते हैं और ये जिस खास brief case के हमने बात करी है इसे आप से भी nuclear button के नाम से भी जानते होंगे जिसका जिक्र आपने movies में भी कई बार सुना होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत में nuclear weapons को launch करने का फैसला कौन लेता है और कि अब भारत के पास भी nuclear weapons को launch करने के लिए इस तरह का कोई खास brief case है या नहीं तो आज हम इनी सब दिल्चस्प सवालों के आपको जवाब देंगे So without wasting any time, let's begin शुरू कर दें तो जिस तरीके से अमेरिका में nuclear weapons को launch करने का जो फैसला होता है वो वहां के रास्टर पती लेते हैं और उनके पास एक खास brief case होता है जिसकी मदद से वो अपने nuclear weapons को launch कर सकते हैं लेकिन भारत में nuclear weapons को launch करने का जो procedure है वो काफी अलग है क्योंकि हमारे देश में nuclear weapons program को command करने, उसे control करने और उसे operational करने का जो फैसला होता है वो होता है भारत की nuclear command authority यानि की NCA का और इस nuclear command authority के भी दो मुख्य भागें एक कहलाता है political council दूसरा कहलाता है executive council जिसे cabinet committee और security ने 4 जनवरी 2003 में बनाया था इसके अंदर जो executive council है उसे head करते हैं भारत के national security advisor जो की वरतमान समय में अजीद दुबाल है और इस executive council का काम होता है nuclear attack के मामले में political council को अपना opinion बताना यानि कि वो political council को अपना opinion देगी कि हमें nuclear attack करना चाहिए या नहीं और फिर उस nuclear attack को अंति मंजूरी देनी की जिम्मेदारी होती है political council की जिसे head करते हैं भारत के प्रधान मंतरी जो की वरतमान समय में नरेंदर मोधी है यानि कि माल नीजी अगर भारत को किसी पर nuclear attack करने की जरूरत पड़ती है तो पहले executive council पूरी स्थिती का जाइजा लेगी फिर उसके बाद political council को अपना opinion देगी कि हमें attack करना है या नहीं और उसी opinion के अधार बढ़ता है होगा कि हमला करना है या नहीं और जबते कि political council उस हमले के लिए हा नहीं कहीगी तब तक वो nuclear attack नहीं हो सकता है और officials का कहना है कि इस nuclear command authority के अंदर दो अलग-अलग councils इसलिए बनाए गई है ताकि इस बात को सुनेशित किया जा सके कि जो भारत का nuke program है यानि कि जो भारत के परमाणू हत्यार है वो civilian control में जाता रहे और इन हत्यारों का कोई आनथोरा इस तरह की से इस्तिमाल ना कर सके या फिर accidentally ये launch ना हो सके और भारत में nuclear weapons को launch करने के लिए एक sophisticated command and control mechanism भी बनाया गया है और इस बारे में कोई भी जानकारी उपलब्दे नहीं है और जहां तक बात है किसी तरह के खास briefcase होने की तो फिलाल जो जानकारी उपलब्दे उसके नुसार तो यहीं लगता है कि भारत के पास nuclear weapons को launch करने के लिए अमेरिका की तरह कोई खास briefcase वाला system नहीं है और हां जो भारत के प्रदान मंत्रे के सुरक्षया में कमांडो होते हैं उनमेंसे कमांडो के हाथ में जो आपको एक briefcase जैसा दिखाई देता है वो असल में briefcase नहीं होता है वो एक तरह की shield होती है और जबकि हम इस पर already एक dedicated वीडियो भी बना चुके हैं जिसमें हमने आपको बताया था कि वो असल में क्या चीज़ है और किस काम आती है अगर आपने वो नहीं देखी है तो लिंक आपको आपको आज बटन में मिल जाएगा आप चाहें तो वो वीडियो भी देख सकते हैं और आपको ये भी बता दे कि भारत की Nuclear Command Authority की Executive Council में भारत के National Security Advisor के साथ Interam Forces के तीनों Chief, DRU के Top Officials, Department of Atomic Energy और ऐसी अन्य Departments के Officials भी रहते हैं वहीं जो Political Council है उसमें भारत के प्रधान मंत्री के साथ ग्रह मंत्री, रक्षा मंत्री, वित्य मंत्री और विदेश मंत्री जैसे Officials रहते हैं हालेकिन परमाणू हमला करने का अंतिम फैसला भारत के प्रधान मंत्री का ही होता है और Nuclear Command Authority बात को भी सुनशित करती है कि भारत के जो Nuclear Weapons हैं वो हमेशा Fully Operational रहें और जबकि Russia, France और UK जैसी Countries के पास भी अमेरिका की तरह ही Nuclear Weapons को लाँच करने का प्रोटोकॉल है और उनकी लीडेस भी अपने साथ खास तरह का Brief Case करी करते हैं जिसमें उनके Nuclear Launch Course होते हैं बाकि जहां तक बात है पाकिस्तान की तो 11 April 2019 में BBC ने अपनी एक footage में इस बात का खुलासा किया था कि पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इमरान खान अपने साथ एक Black Brief Case करी करते हैं और उस Brief Case में पाकिस्तान के Nuclear Launch Course हैं अब BBC की इस रिपोर्ट में कितनी सच्चाई है इसके बारे में तो फिलाल हम इस पस रूप से नहीं कह सकते हैं हमों बात अलग है कि पाकिस्तान में उनका कोई भी मंत्री कभी परमाणों हमला करने की जिस तरीकी से धमकी देता रहता है उससे तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान ने अपने हर एक मंत्री की घर में एक special nuclear button लगा रखा है बाकि जहां तक बात हमारे चिंदी पड़ोसी की यानि की चीन की तो उनकी तो हम क्या ही कहें और जो उपलग्द है वो भी पूरी तरीके से बस्त नहीं है और आपको ये भी बता दें कि भले ही भारत में nuclear weapons को launch करने का अंतिम फैसला प्रदान मंत्री के पास ही होता है क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि अगर आपको nuclear weapon launch करना है तो आप सीधे बटन दबा के launch कर दोगे पहले आपको target सेट करना पड़ेगा कि आपको weapon कहां पे launch करना है और सारे coordinates सही तरीके से बठाने के बाद ही आप उस weapon को launch करोगे और वैसा आपको बता दे कि भारत और पाकिस्तान के बीच 20 जून 2004 में एक nuclear hotline भी स्थापेट की गई थी और अगर आप में से किसी के मन में सवाल आ रहा है कि भारत के पास अगर ये briefcase वाला system नहीं है यानि कि मान लेज़े अगर भारत के प्रतान मंतरी किसी दूसरे देश में है और ऐसे समय पर कोई हम पर परमाणों हमला कर दे और फिर भारत को retaliate करने की ज़रुदत पड़ी है तो फिर ऐसे सिती में भारत अपने परमाणों अत्यार कैसे launch करेगा तो हमारे opinion में ऐसे सिती में ये briefcase वाला system ना होने की थोड़ी बहुत कमी तो महसूस जरूर होगी लेकिन हाँ इतनी कमी महसूस भी नहीं होगे कि हम अपने retaliate भी ना कर पाएं क्योंकि हमारा मानने ये है कि अगर retaliate करने की जुड़त पड़ती है तो भारत की जो nuclear command authority है उसके officers एक proper decision लेके political council का head यानि कि भारत के प्रधान मंत्री तक देंगे और फिर भारत के प्रधान मंत्री चाहें तो वे nuclear weapons को launch करने के orders दे सकते हैं हालेकिन हम आपको एक बाफ फिर से clear कर दें कि भारत का nuclear weapons को deliver करने का क्या system है इसके बारे में information कहीं पर भी उपलबते नहीं है यानि कि ऐसा हो सकता है कि भारत के पास अमेरिका की तरही nuclear briefcase वाला कोई alternate system मौझूद हो पाकि इस पर आपके क्या विचार हैं कॉमेंट सेक्शे में लेके चरूड बताएं तो हमारे आज की इस एपिसोड के लिए इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें अगर आपको कोई सुझाओ या सवाल हो तो उसे कॉमेंट सेक्शे में शेर करें और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें